हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सबका स्वागत है missGeetaVlogs में। तो आज मैं आपके साथ पालक की पकौड़े की recipe शेयर करने वाली हूँ। पालक तो सभी को खाना चाहिए, सबके लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसे मैंने कुछ घर के ही सामानों से बनाया है। इसमें मैंने ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी नहीं डाला है और एकदम तुरंत बन के एकदम तैयार हो गई है हमारी पालक पकौड़े। चलिए अब हम बनाते हैं। तो ये देखिए, हमने पालक को काट लिया है और अब हम बेसन लेंगे। मैंने लिया एक कप बेसन और अब हम डालेंगे हरी मिर्च और लहसुन को मैंने बारीक काट लिया है। और फिर अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और फिर हमें डालना है आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर। और अब हम ऐड करेंगे आधा चम्मच जीरा, खड़ा जीरा। और अब हम डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला। अगर आप चाहें तो यहाँ पे सब्जी मसाला का भी यूज कर सकते हैं। तो थोड़ा सा और टेस्ट बढ़ाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है थोड़ा सा अजवाइन। कोई भी पकौड़ी में अगर आप अजवाइन डालेंगे तो उसका टेस्ट एकदम अलग ही आता है। तो मैंने डाला स्वाद अनुसार नमक और ये हमने डाला हल्दी। और इसका हमें गाढ़ा पेस्ट बना लेना है। इसे पतला नहीं करना है, थोड़ा सा गाढ़ा ही रखना है। तो ऐसे ही हमें और थोड़ा सा इसमें पानी ऐड करके अच्छे से सारे बेसन को मिक्स कर लेना है। तो देखिए हमें इतना ही मोटा रखना है पेस्ट को। और अब हम इसमें पालक ऐड कर देंगे। मैंने पालक में बेसन इसलिए ऐड नहीं किया क्योंकि पालक थोड़ा सॉफ्ट होता है और हम इसे मसलेंगे तो एकदम जो पकौड़ा होगा एकदम सॉफ्ट हो जाएगा और वो क्रिस्पी नहीं बनेगा। तो हमें हल्के हाथों से मिक्स करना है, ज़्यादा देर नहीं मिक्स करना है, एकदम हल्के हाथों से थोड़ा-थोड़ा ही मिक्स करना है जितना कि बेसन इसमें अच्छे से मेल्ट हो जाए। तो ये देखिए एकदम अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है। और यहाँ पे पत्ता भी थोड़ा दिख रहा है कटा-कटा हुआ। तो अब हम क्या करेंगे, कढ़ाई में ऑयल गरम करने के लिए रख देंगे और जब ऑयल गरम हो जाए तो हम ऐसे पकौड़े को डीप फ्राई कर लेंगे। देखिए पालक का पकौड़ा बनाना बहुत आसान है और एकदम झटपट बन जाती है ये पालक की पकौड़ा। काफ़ी टेस्टी भी लगता है हर पकौड़े से और एकदम क्रिस्पी बनता है। अगर आप चाहें तो इसमें चावल का भी आटा डाल सकते हैं, लेकिन ये बिना चावल के ही आटा से बहुत क्रिस्पी बना है।
तो ऐसे ही सारे पकौड़े को हम एक बार में इतना पकौड़ा पड़ा है और अब हम इसे पलटते रहेंगे। यहाँ पे गैस का फ्लेम थोड़ा हाई रखें, हाई टू मीडियम करते रहें। तो देखिए हल्का हल्का ब्राउन हो रहा है। तो ऐसे ही अब हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है। सर्दियों के मौसम में तो पालक बहुत मिलते हैं, तो आप थोड़ा सा पालक में बहुत ढेर सारा पकौड़ा बना के रेडी कर सकते हैं और एकदम एक गर्मा गर्म खाइए चाय के साथ, बहुत टेस्टी लगेगा और इसमें बहुत कम टाइम लगता है। तो ये देखिए एकदम अच्छे से डीप फ्राई हो चुका है और काफ़ी अच्छा दिख रहा है। तो ये मैंने बाकी के भी पकौड़े अच्छे से फ्राई कर लिए हैं। तो बहुत कम टाइम में मैंने बनाया है पालक के पकौड़े। अगर आपको मेरी recipe की वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब एंड लाइक करें और अपने दोस्तों में भी शेयर करें। ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।